नमस्ते किसान साथियों, मैं विजय और आज आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube channel innovative farmers पर। और किसान साथियों, हमारे एक दर्शक हैं ओमदत्त जी कटारिया, उनका फेसबुक पर एक कमेंट था कि भाई आज मैंने आपकी पूरी वीडियो देखी और मैं भी अपने खेत पर सब्जियों की खेती करता हूं। आपके वीडियो से मुझे बहुत अच्छी जानकारी मिली, उसके लिए आपको बधाई हो। और आप हमें शिमला मिर्च के बारे में भी वीडियो बना के बताइए। तो उसी पर हमारा आज वीडियो हम बनाने वाले हैं शिमला मिर्च के बारे में। तो पहले तो उनका कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप भी हमारे चैनल पर कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप भी हमें कमेंट करके बताइए, उस पर हम बहुत ही जल्द वीडियो बनाएंगे। और चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं इस वीडियो को। शिमला मिर्च लगाने के लिए हम सबसे पहले बेड तैयार करेंगे। बेड की चौड़ाई एक मीटर और लंबाई तीन मीटर रखेंगे। एक हेक्टेयर शिमला मिर्च लगाने के लिए जो बेड तैयार की जाती है उस पर इस लंबाई की पाँच से छः बेड की आवश्यकता होती है। और शिमला मिर्च के लिए हमेशा बेड को ज़मीन से पाँच से छः इंच ऊपर बनाना चाहिए। और इसके लिए चिकनी दोमट और मिट्टी उपयुक्त होती है। और जिस मिट्टी का पीएच छः से साढ़े छः के बीच हो, काफ़ी उपयुक्त मिट्टी रहती है। बेड बनाने के बाद हम इसे कार्बेंडाजिम या बाविस्टीन से उपचारित कर लेंगे। अब हम बीजों को, शिमला मिर्च के बीजों को उपचारित करेंगे। एक हेक्टेयर शिमला मिर्च के बीज लगाने के लिए एक किलो बीज की आवश्यकता होती है। शिमला मिर्च के बीज हर जलवायु के लिए अलग-अलग किस्म के बीज आते हैं, तो उस प्रकार से हम अच्छी जो हमारे जो जलवायु है उस अच्छी जलवायु को देखते हुए जो अच्छी अच्छी किस्म होगी उस किस्म का बीजों का चुनाव कर लेंगे। एक किलो बीजों को उपचारित करने के लिए बाविस्टीन दो दशमलव पाँच ग्राम बाविस्टीन की ज़रूरत होती है। और हम इसे ट्राइकोडर्मा एवं कार्बेंडाजिम से भी इसको बीजों को उपचारित कर सकते हैं। तो अब हमारे बीज उपचारित हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे कि इस जो बेड हमने तैयार किया है उसमें किसी टुकड़े की सहायता से उसमें नालियों के द्वारा बनाएंगे और उनमें हम बीजों को लगाएंगे। तो हम जो दो जो लाइनें बनाएंगे उन दो लाइनों के बीच की दूरी हमें लगभग दस सेंटीमीटर रखनी होगी। और हम इस प्रकार की लाइनें बनाने के बाद उन लाइनों में बीजों की बुआई करेंगे। इन लाइनों की गहराई एक से दो सेंटीमीटर के बीच में रखेंगे। तो अब हमारी लाइनें तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें बीज डालेंगे। हम प्रत्येक जगह एक एक बीज को डालेंगे और दो बीजों के बीच की दूरी ढाई से तीन सेंटीमीटर के बराबर रखेंगे। शिमला मिर्च की कई किस्में हैं, जिसमें इसकी मुख्य किस्में हैं Arka Gaurav, Arka Mohini, king of north, California wonder, Arka Basant, Aishwarya Alankar, Anupam, Hari Rani, Pusa Deepti, Bharat, green gold, Heera, Indira Shimla मिर्च आदि। इसकी कई भी, इसके अलावा भी इसकी कई उन्नत किस्में हैं जिनका उपयोग हम कर सकते हैं।
हम बीज डालने के बाद इसके हल्के हाथों से इसे, इसके ऊपर हल्के हाथों से इसके जो मिट्टी है उसको थोड़ा समतल कर देंगे, जिससे कि इसकी जो नालियाँ थी वो नालियाँ समतल हो जाएगी।
हम्म सब।
और उसके बाद हम इसमें थोड़ी गोबर की खाद डालेंगे। गोबर की खाद डालने से यह होगा कि जो इसमें नमी है वो काफ़ी समय तक बनी रहेगी और हमें बार-बार पानी देने की आवश्यकता नहीं होगी। इस प्रकार से हमारी जो शिमला मिर्च की पौधे वो कुछ ही समय में तैयार हो जाएगी। पानी देने के बाद हो सके तो आप इस बेड को किसी पाल या जो सूखी घास होती है उससे हम इसे ढक देते हैं तो ये बहुत ही अच्छा रहता है। तब तक ही ढके जब तक कि इसके जो बीजों का अंकुरण धीरे-धीरे होने न लगे तब तक। तो समय-समय पर पानी देते रहे, जिससे कि पौधे बहुत, बीज बहुत ही जल्दी अंकुरित होंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।